हेलो एबरिवन आज का वीडियो आपके लिए काफी बेनिफिशियल होने बाला है आज की ये वीडियो न्यू फ्री ओनलाइन ड्रोइंग पिंटिंग पोस्टर एंड स्लोगन कंपेडिशन 2021 के बारे में है जिसमें बिनर बनकर आप काफी शांदार प्राइजिस जीच सकते हैं तो क्या है इसकी डिटेल्स चलिए जान लेते हैं ये प्रतियो गिता फ्री है और यहां आप 33,400 वर्थ एकसाइटिंग प्राइजिस बिन कर सकते हैं कैसे ये जानने के लिए वीडियो के साथ अन्ति तक जरूर जुड़े डिटेल्स एक्स्प्लेन करने से पहले मैं आपको बता दू कि ये एक गॉवर्मेंट कॉम्पिटीशन है जिनको लॉंच किया गया है बाए डिपार्टमेंट ओफ कॉंजियूमर अफेयर्स गॉवर्मेंट ओफ राजिस्थान के द्वारा और ओल ओवर इंडिया इट इस एन ओनलाइन स्लोगन राइटिंग एंड पोश्टर डेट्स मीन आर्ट ओब्लिक ड्राइंग ओब्लिक पेंटिंग पॉम्पिटीशन एलिजिविल्टी यहाँ पे स्कूल और कॉलेज स्टूडेंट्स के अलावा अगर पीपल भी इसा ले सकते हैं कोई भी एज ल इमिट नहीं है लेकिन गूगल फॉर्म में आपको अपनी एजुकेशनल क्वैलिफिकेशन ओब्लिक स्कूल क्लास को मेंशन करना है जो मेंडेट्री है अब बात करते हैं स्लोगन और कोश्टर के रिवार्ट्स की पहले कोश्टर मेकिंग प्रति हो गिता फश्ट है 5,100 रूपीज तीसरा प्राइज है 2,100 रूपीज जो तीन पीपल को दिया जाएगा और नेक्स्ट है कॉंसुलेशन प्राइज जो 10 पीपल को मिलेगा 1100 रूपीज स्लोगन के भी सेम प्राइज है 11,000, 5,100, 2,100, and 1,100 पोश्टर के रूल्स की बात करें तो पोश्टर गिवन टॉपिक पे होना चाहिए हैंड मेड पोश्टर एक्सेप्ट किये जाएंगे पोश्टर चैन बी मेड ओन कैन्वस क्लोथ पेपर एंड एनी अधर मेडियम पोश्टर एट लीस्ट एफोर्ट साइस का होना चाहिए पार्टी स्पैंट दोनों एक्टिविटीज में एक पोश्टर एलाउड है पर वन परसन पार्टी स्पैंट मस्ट वी एक्च्वल एप्लिकेंट हिमसेल्फ पोश्टर पार्टी स्पैंट का ओरिजिनल आइडिया होना चाहिए अगर आप बिनर बनते हैं तो आपसे आइडेंटिटी कार्ड मांगा जा सकता है अल दा पोश्टर रिसीवड वी ओंड और ओर्गनाइजर वो केन यूज इट फॉर एनी परपस सेलेक्शन कमिटी का डिसीजन अंतिम और मानने रहेगा और डिस्प्यूट के केस में जूरिस्डिक्शन विल रिमेन जैपूरा स्लोगन कम्पिटीशन के रूल्स स्लोगन गिजन टॉपिक पे होना चाहिए स्लोगन हिंदी लेंगवेज में सम्मिट करें विद मैक्सिमम बड़ लिमिट ऑफ 30 वर्ड्स मैक्सिमम दो स्लोगन एक्सेप्ट किये जा सकते हैं फ्रॉम सेम पार्टी स्पैंट जो दोनों एक जा सकता हैं सभी स्लोगन को और्गनाइजर ओन करेंगे दे केन यूज इट फॉर एनी परपस फिट से सेलेक्शन कमिटी का डिसीजन ही अन्पिम और मान्य रहेगा थीम अबलिक टॉपिक की बात करें तो आप इन तीनों में से एक को सेलेक्ट कर सकते हैं कंजिमर अवेरने के बीच में करना है जो लास्ट डेट है डिकलेरेशन ऑफ रिजल्ट होगा इन तफर्ष्ट वीक ओफ दिसंबर और प्राइस डिस्ट्रिब्यूशन नैशनल कंजिमर डेपर इन दस्टेट लेवल फंक्शन और गनाइज़ ओन 24 डिसंबर पर होगा समीशन प्रोसेस अकर ज इमेल और वाट्सब का स्क्रीन शॉट आप ले सकते हैं और गूबल फॉर्म लिंक वेने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है उमीद है कि आप सभी को ये नई जानकारी अत्यन्थी पसंद आई होगी तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें जादा से जादा शेयर करें और अपना फीड़बैक कमेंट सेक्षन में जरूर बताएं साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकोन को ओल पे क्लिक करें तो मिलते हैं फिर बहुत जल एक न्यू इंफोर्मेशन के साथ तिल दैन अपना बहुत ध्यान रखिए थैंक्स फॉर वाचिंग एंड स्टे कनेक्टेड फोरेवर